हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? देखिए UPSSSC का जो पीईटी का एग्ज़ाम हुआ था उसके फर्स्ट शिफ्ट के general knowledge के मैं कुछ क्वेश्चंस और उनके आंसर यहाँ पे बताने वाला हूँ। इसके साथ में मेरी आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि कमेंट बॉक्स में इनके अलावा और भी जितने gk के क्वेश्चंस हों या कोई और क्वेश्चन आपको ऐसा लगा हो कि टफ क्वेश्चन है, इसका आंसर पता होना चाहिए, सिर्फ गूगल सर्च करके आप राइट आंसर पे नहीं पहुंच पा रहे हैं, तो आप उसको कमेंट करिए और एक दूसरे के क्वेश्चंस को आंसर कर दीजिए जिससे आपको पता चल जाए। मैंने यहाँ पर करीब पंद्रह क्वेश्चन रखे हैं, उनके आंसर मैं आपको बता देता हूँ। बड़े ही सिंपल क्वेश्चन है और जैसा कि अनुमान था भी पेपर सिंपल ही होगा, तो इस पेपर को टफ तो नहीं कहा जा सकता। इसमें पूछा गया फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, आपको पता है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। Meeting of Hitler and Subhash Chandra Bose, देखिए बोस और हिटलर ये दोनों मिले थे मई उन्नीस सौ बयालीस में। दो हज़ार बीस का नोबेल प्राइज पीस प्राइज पूछा गया। नोबेल प्राइज ज़्यादातर नोबेल प्राइज मिलते हैं स्वीडन में, केवल नोबेल पीस प्राइज ऐसा होता है जो मिलता है नॉर्वे की राजधानी ओस्लो में। तो जो नोबेल पीस प्राइज दो हज़ार बीस का था वो मिला था डब्ल्यू एफ पी को। डब्ल्यू एफ पी यानी कि world food programme. Capital of Switzerland पूछेगी। स्विट्जरलैंड का नाम आता है तो हमें याद आता है जिनेवा, पर जिनेवा स्विट्जरलैंड की कैपिटल नहीं है। स्विट्जरलैंड की कैपिटल है Bern, B E R N, Bern Switzerland की कैपिटल है। मनसबदारी सिस्टम ये मुगल बादशाह अकबर ने शुरू किया था। पीएम ऑफ इजराइल, देखिए इजराइल के प्राइम मिनिस्टर पहले तो आपको पता है बेंजामिन नेतन्याहू थे। बेंजामिन नेतन्याहू के बाद अब एक्सट्रीम राइटिस्ट प्राइम मिनिस्टर बने हैं इजराइल के नफ्ताली बेनेट। इजराइल ने भी कुछ दिन पहले गाजा पे स्ट्राइक भी की थी जिस समय बेंजामिन नेतन्याहू पीएम थे, और अभी एक दो दिन पहले भी इजराइल पर एयर स्ट्राइक हुई है, अभी पीएम है नफ्ताली बेनेट। फेमा का फुल फॉर्म पूछा गया था। FEMA means federal emergency management agency. Hindi दिवस कब मनाया जाता है? hindi का हम दिवस मनाते हैं, hindi हालांकि मिटती जा रही है। hindi दिवस मनाते हैं चौदह सितंबर को। हुआ क्या था कि भारत में अंग्रेजों का शासन था तो आधिकारिक भाषा जो ऑफिशियल लैंग्वेज थी वो अंग्रेजी बन के रह गई थी। तो चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को ये सबने एक्सेप्ट कर लिया था कि हम क्या करेंगे कि ऑफिशियल लैंग्वेज hindi को बनाएंगे। तो hindi को भी ऑफिशियल लैंग्वेज, english भी रहेगी, hindi भी ऑफिशियल लैंग्वेज के रूप में शामिल होगी। ये चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को ये बात मानी गई थी, इसलिए उस दिन को hindi दिवस के नाम से मनाते हैं। तो चौदह सितंबर आंसर हो गया। Which country is not in SAARC? देखिए सार्क मतलब South Asian Association of Regional Cooperation, इसमें आठ कंट्री हैं। पाकिस्तान, अफगानिस्तान जिस पे तालिबान ने कब्जा हो गया, इंडिया, मालदीव, श्रीलंका, नेपाल, भूटान और बांग्लादेश। इनके अलावा जो भी ऑप्शन में हो, जनरली पड़ोस के कंट्री दे दी जाती है, जैसे म्यांमार है तो म्यांमार सार्क में नहीं है, Thailand, Vietnam, Laos, Cambodia, Brunei, ये सब सार्क में नहीं है, ये आसियान कंट्रीज हैं। Which current does not pass by dew. देखिए ओस की बूंदों से कौन सी करंट पास नहीं होती, तो ओस की बूंदों से इलेक्ट्रिक करंट पास नहीं होती, पानी से हालांकि पास हो जाती है, क्योंकि पानी में क्या होते हैं, आयंस होते हैं, तो फ्री आयंस की वजह से उससे करंट पास हो जाती है। विटामिन इन ऑरेंजेज, संतरों में कौन सा विटामिन होता है? संतरों में होता है विटामिन सी। कोरोना के पेशेंट के लिए विटामिन सी बड़ा फायदा करता है, इसीलिए आपने देखा होगा कि देश में संतरों की भी कालाबाजारी शुरू हो गई थी। राइट टू एजुकेशन 2002 में संविधान संशोधन किया गया, 86th अमेंडमेंट, और उसमें ये कहा गया कि 6 से 14 साल के बच्चों के लिए फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन होगी, फ्री भी होगी और कंपलसरी भी होगी। तो ये राइट टू एजुकेशन में बोला गया था और एक आर्टिकल ऐड किया गया। आपने पढ़ा होगा कि आर्टिकल है आर्टिकल 21, जिसमें बात की जाती है right to life and personal dignity. तो इसी में एक सब पार्ट ऐड किया गया आर्टिकल 21 ए। 21 ए में राइट टू एजुकेशन की बात की गई है। ओनम फेस्टिवल, कभी केरला जाइएगा तो इस फेस्टिवल में जरूर शामिल होना। President of Congress after Subhash Chandra Bose. देखिए बोस जी के बाद एक महीने के लिए, मार्च के महीने के लिए राजेंद्र प्रसाद जी को प्रेसिडेंट बनाया गया था, लेकिन अगर ऑप्शन में अबुल कलाम आज़ाद है तो अबुल कलाम आज़ाद आप ऑप्शन चूज करिएगा, क्योंकि जो रेगुलर प्रेसिडेंट थे सुभाष चंद्र बोस जी के बाद वो अबुल कलाम आज़ाद जी ही बने थे। बुक बाय नेहरू, नेहरू जी की लिखी बहुत सारी किताबें हैं। डिस्कवरी ऑफ इंडिया पूछा गया था इसमें एग्जाम में, ये अक्सर पूछा जाता रहता है। तो ये 15 क्वेश्चन हैं। आई होप इनके आंसर्स आपको, वैसे भी आपको पता ही होगा, ये बड़े ही सिंपल से क्वेश्चन थे। आप लोग कमेंट करके एक दूसरे की हेल्प जरूर करिए। पीयर लर्निंग एक हमेशा भारत में एक शिक्षा प्रणाली का पार्ट रहा है, तो एक दूसरे के डाउट्स हों, एक दूसरे की क्वेरीज हों, उनको आप कमेंट में लिख सकते हैं और आप आंसर कर सकते हैं। और एक दूसरे का सपोर्ट करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करके मेरा भी सपोर्ट कर दीजिए। Thanks for watching. जय हिंद।